video में मैं आपको कुर्ती का गला काटने व बनाने की विधि बता रही हूँ। जैसे कि हमारा ये फ्रंट पीस है कुर्ती का, इसके लिए हमें इसमें प्लेन डिजाइन लगाना होता है। जैसे कि ये हम सलवार का डिजाइन इस गले पर लगाएंगे। पहले हम ऐसा करके कुर्ती का कि ये चौड़ाई नापते हैं कंधे वाली। जैसे कि कंधे की चौड़ाई लम छः इंच है, डिजाइन की चौड़ाई हम पाँच इंच लेंगे। और जैसे कि ऐसे पाँच इंच लेंगे, जैसे कि लंबाई हमें डिजाइन की लंबाई हमें बारह इंच करनी होती है, उसके लिए हम कपड़ा तेरह इंच लेंगे। इसके लिए जैसे कि ये कपड़ा है, इसमें से हमें डिजाइन निकालना है ऐसे। जैसे कि हमने पाँच इंच लंबाई नापी है, उसके लिए हमें ऐसे साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाना होता है। और लंबाई के लिए जैसे कि हमने ये बारह इंच की ऊपर से नीचे बारह इंच की लंबाई ली है, इस पे हमें साढ़े बारह पे निशान लगाना होता है। इसके लिए हम ऊपर से ये निशान ऐसे मिलाना होता है, ऊपर ऐसे। फिर इसको हम गोलाई लेते हैं। गोलाई के लिए हमें यहाँ पे तीन इंच का निशान लगाना होता है, यहाँ से यहाँ तक ऐसे। इस निशान को हम यहाँ से लेके, जो यहाँ पे पॉइंट है इससे लेके ऐसे गोलाई में ऊपर तक ऐसे मिलाना होता है। अब हमें इसको काटना होता है ऐसे। जैसे कि ये कट के तैयार हुआ है। अब पहले हमें इसमें पाइपिंग लगानी होती है। जैसे कि हम दूसरे कलर की पाइपिंग लगाते हैं, हमें ऐसे ग्रीन पे ये रानी कलर की पाइपिंग लगानी होती है। पहले हम इसको पाइपिंग लगाएंगे, इसके बाद हम इसके सूट पे इसको गले को लगाएंगे। पाइपिंग लगाने के लिए ऐसे पाइपिंग को नीचे रखना होता है और पल्लन ऊपर, ताकि सिलाई ऊपर ए, एक साथ रहे। सिलाई देते समय हम पाइपिंग को हमें थोड़ा हल्के हाथ से खींचना होता है और ऊपर का कपड़ा हमें थोड़ा ढीला रखना होता है।
पाइपिंग को ज़्यादा नहीं खींचना, नहीं तो फिर अंदर चुन्नटें आ जाती है। जैसे कि पाइपिंग लगाते समय ये गोलाई पे आती है तो ये थोड़ी ऐसी टेढ़ी हो जाती है, इसलिए हमें मशीन को थोड़ा ऐसे उठा के और पाइपिंग को ऐसे थोड़ा अंदर करके तब सिलाई लगानी होती है ऐसे। इससे जो अंदर का कपड़ा सुकड़ता है वो खुल जाता है। जैसे कि ये पाइपिंग लग के तैयार हो गई। इसके बाद हमें ऐसे पहले पाइपिंग को ऐसे सिलाई देनी होती है, ऐसे बारीक, और ध्यान रहे सिलाई पाइपिंग के और कपड़े के बिल्कुल एकदम बीच में रहे। जैसे कि ये पाइपिंग लग लग रही है, जैसे कि यहाँ पर गोलाई आ गई। गोलाई में जैसे कि मैंने पहले बताया था, जब आप मशीन चलाते हैं तो थोड़ा ऐसे उठा के और तब चलानी होती है। इससे पाइपिंग में सफाई आती है और चुन्नटें भी नहीं आती। जैसे कि ये पीस पाइपिंग लग के तैयार होगा। अब हम इसे इसे सूट के पीस पर लगाएंगे। इसके लिए हमें पहले पीस को ऐसे मोड़ के और बीच में कट लगाना होता है।
ऐसे। इसके बाद हमें नीचे तक ही ऐसे निशान लगाना होता है ताकि ये जैसे हम उस पीस पे लगाएंगे टेढ़ा ना होने पाए, ये ऐसे। इसके बाद हम ऐसे कुर्ती पर लगाएंगे, इसमें भी हमें पहले निशान लगाना होता है। जैसे कि ये हमने बराबर पीस है, इसके भी बीच में हमें कट लगाना होता है ऐसे। इसके बाद पीस को ऐसे मोड़ के और बीच में निशान, जैसे कि हमने इस कपड़े पे निशान लगाया ऐसे ही हमें ऐसे कुर्ती पे निशान लगाना होता है, ऐसे सीध में, जैसे कि ये यहाँ कट है इसकी सीध में। इसके बाद हमें ऐसे ये पीस इसके ऊपर रखना होता है, ऐसे जैसे कि ये यहाँ कट है और कट के ऐसे कट को बिल्कुल कट पे मिलाना होता है। और इधर भी जैसे कि हम ये निशान है, इस निशान पे हमें ये निशान मिलाना होता है, इससे बिल्कुल सीधा रहेगा। इसके बाद सबसे पहले हमें बड़ा नंबर करके ऐसे सीधी सिलाई लगानी होती है ताकि पीस ऐसे सरक नहीं पाए। जैसे कि अब ये सिलाई लग गई। इसके बाद हमें ऐसे किनारे पे कोई मशीन लगानी होती है पाइपिंग के बीच में, जो हम जहां हमने पहले मशीन सिलाई लगाई थी, ऐसे बिल्कुल किनारे किनारे। जैसे कि ये कप, इस पे पीस पे कपड़ा लग के तैयार होगा। इसके बाद हमें बुकरम पे गला काटना होता है, जैसा आपकी इच्छा उसी अपने अनुसार।
बुकरम पे गला काटने के लिए हमें पहले इसको नापना होता है। जैसे कि पीस की लंबाई ऐसे बारह इंच है, ऐसे कि हम ऐसे ही हमें बुकरम की लंबाई भी बारह इंच ही लेनी होती है। जैसे कि देखो ये बारह इंच है। इसके लिए हमें बुकरम को सबसे पहले ऐसे मोड़ना होता है। इसके बाद हमें ऐसे ढाई इंच का गले का निशान लगाना होता है। अगर आप हेल्थी है और गले चौड़े पहनती है तो आप तीन इंच का भी निशान लगा सकती हो। और गहराई के लिए हमें इसका निशान सात इंच पर लगाना होता है। गहराई भी आप अपने अनुसार ले सकती हो। जैसे कि ये गला हमें थोड़ा पान की शेप में बनाना है, उसके लिए हमें इस निशान से इस निशान को ऐसे थोड़ा वी शेप में करना होता है। और जो हम ये एक्स्ट्रा बुकरम बची है, इस बुकरम को ऐसे, बुकरम की लंबाई पाँच इंच है, इस पे भी ऐसे एक इंच का ऐसे निशान लगाना होता है, ऐसे। इसके बाद जो एक्स्ट्रा बुकरम है इसको काट लेते हैं। सबसे पहले अंदर ये गले वाले अंदर से बुकरम काटनी होती है। इसके बाद जो ये एक्स्ट्रा बुकरम है इसको भी ऐसे काट लेते हैं। और ऐसे बीच में इसमें कट लगाना होता है, ऐसे। जैसे कि गला कट गया। इसके बाद हमें गले को ऐसे कपड़े पे रख के इसमें सिलाई लगानी होती है। सिलाई हम इसके किनारे किनारे पर लगानी होती है, थोड़ी बुकरम छोड़ के ऐसे। जैसे कि अब मैं आपको सिलाई लगा करके बता रही हूँ।
जैसे कि सिलाई लग गई, जो ये हमारा कट है इस कट पे भी आपको ऐसे थोड़ी ऊपर सिलाई रखनी होती है। ऐसे मशीन को उठा के, और ध्यान रहे गला टेढ़ा ना होने पाए ऐसे। और ऐसे एंड में भी ऐसे मशीन मशीन उठाकर ऐसे घुमा के तब चलना होता है। जैसे कि हमने इस कपड़े पे गला लगा दिया, इसके बाद जो एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको काटना होता है। कपड़े को थोड़ा आधा इंच छोड़ के काटना होता है ताकि ऐसे बुकरम मोड़ने के लिए, जैसे कि यहाँ पे कोना है, इस यहाँ ऐसे कट लगाना होता है। इसके बाद जो अंदर अंदर वाला एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको भी काटना होता है। इसको भी थोड़ा आधा इंच छोड़ के काटना होता है। जैसे कि ये बीच वाला कपड़ा है इसको भी ऐसे काटना होता है ऐसे। इसके बाद इसको हमें ऐसे पीस पर लगाना होता है। जैसे कि ये हमारा पीस है इसके ऊपर ऐसे बुकरम रख के ऐसे, ध्यान रहे ये ऐसे इस निशान पे ही आए, टेढ़ा ना होने पाए ऐसे। और सिलाई बुकरम के नीचे लगानी होती है, बिल्कुल बुकरम से सटा के।
जैसे कि यहाँ पे एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं है, इसके लिए हमें थोड़ा बुकरम को दबाना होता है, बहुत ही कम कम, ज़्यादा नहीं लेना। ऐसे बिल्कुल बुकरम के किनारे पे सिलाई लगानी होती है। इसके बाद जैसे कि हाँ बिल्कुल कोने पे आके मशीन को ऐसे घुमाना होता है और ऐसे दो पैर चला के फिर इसको फिर ऐसे घुमाना होता है। और फिर जैसे कि हमने इस साइड किनारे पे सिलाई लगाई है, इस साइड भी ऐसे किनारे पे सिलाई लगानी होती है बुकरम को दबा के। और ऊपर फिर हमें बुकरम से नीचे सिलाई लगानी होती है, जैसे कि हमने दूसरी साइड लगाई है। जैसे कि ये इस पे गला लग के तैयार होगा। अब हमें जो अंदर का कपड़ा है इसको काट लेते हैं और जो ये बीच वाला कट है इसको भी ऐसे ही काट लेते हैं, ऐसे। और यहाँ पे थोड़ा हल्का हल्का कट लगाते हैं ताकि बुकरम अंदर मोड़ने मोड़े तो इसमें चुन्नट नहीं आए। अब हमें सबसे पहले जो हमने ये बुकरम काटी थी, ऐसे बुकरम के ऊपर ऐसे दबा के कपड़े को सिलाई लगानी होती है। जैसे कि हमें गला ये कन्नी हमने बुकरम पे कन्नी मोड़ दी, इसके बाद हमें गला ऐसे सीधा पलटना होता है। उसके लिए हमें जहाँ पर ये चोंच है उसको ऐसे नोक से बाहर कर लेते हैं।
ऐसे। इसके बाद इसको ऐसे करके और बड़ा नंबर करके इसे दबाने के लिए सिलाई लगानी होती है। ये सिलाई बाद में आप हटा सकते हो। जैसे कि सिलाई लग के तैयार हो गया। इसके बाद हमें इसके ऊपर पाइपिंग लगानी होती है, ये वाली पाइपिंग। इसके लिए हमें पाइपिंग को ऐसे दूरा कर लेते हैं, ऐसे डबल, ताकि नीचे ये जो धागे निकल जाते हैं ये ना निकल पाए। और ऐसे इसको उल्टा करके और ऐसे किनारे पे ऐसे रख के ऐसे पाइपिंग लगानी होती है। सिलाई बिल्कुल किना जितनी बारीक रखूंगी उतनी ही बारीक पाइपिंग बनेगी। ऐसे ऐसे पाइपिंग को ऐसे खींचना होता है। जैसे कि यहाँ पे जो नोक है इस पे पाइपिंग लगानी होती है, तो ऐसे मोड़ के और ऐसे किनारे पे रोक के मशीन को उठा के और पाइपिंग को ऐसे अंदर कर लेते हैं। इसके बाद फिर सिलाई लगानी होती है। और पाइपिंग को थोड़ा ठीक सा ही खींचना होता है, ज़्यादा ढीली भी मत छोड़ो और ज़्यादा टाइट भी मत लो। जैसे कि यहाँ यहाँ पे कट वाली जगह हमें पाइपिंग लगानी होती है, उसके लिए हमें ऐसे पाइपिंग को थोड़ी सिलाई दे के और मशीन को ऐसे ऊपर करके पाइपिंग को थोड़ा बाहर ला के और फिर ऐसे दो बार ही ऐसे, बस दो बार ही चलाना होता है ऐसे। फिर हम इसको ऐसे मोड़ना होता है। इसके बाद पाइपिंग को फिर बाहर ला के ऐसे और फिर सिलाई लगानी होती है। अगर थोड़ी आपको लगती है कि चुन्नट आ रही है तो उसे ऐसे उठा के और पाइपिंग को ऐसे थोड़ा खींच लेते हैं। जैसे कि ये पाइपिंग लग लग के तैयार हो गई। इसके बाद हमें ऐसे पाइपिंग बनानी होती है, ऐसे निकालनी होती है ऐसे करके। फिर हमें ये सिलाई पाइपिंग के बीच में कोई लगानी होती है। ध्यान रहे सिलाई पाइपिंग को नहीं दबाने पाई। जैसे कि यहाँ पे मोड़ पे हमें फिर पाइपिंग बनाने में थोड़ी परेशानी होती है, उसके लिए हमें यहाँ थोड़ा कट लगाना होता है पहले ऐसे। इसके बाद पाइपिंग ऐसे अंदर आसानी से मुड़ जाती है। और फिर ऐसे मशीन को ऐसे ही ऊपर उठा के और ऐसे सिलाई लगानी होती है। इसके बाद हमें मशीन को फिर ऐसे दोबारा करना होता है। जैसे कि ये पाइपिंग लग के तैयार होगा। इसके लिए हमें ऐसे इसके नीचे कपड़ा लगा के इसको ऐसे सीलना होता है। जैसे कि हमें ये कपड़ा लेके ऐसे ऊपर से थोड़ा डबल कर लेते हैं। इसके बाद इसको ऐसे रख के नीचे और इसके ऊपर ऐसे कुर्ती को रख के ऐसे सिलाई लगानी होती है ऐसे।
जब हम सिलाई शुरू करते हैं तो सिलाई को ऐसे थोड़ी चला के फिर ऐसे दोबारा पीछे हटा के मशीन को फिर चलानी होनी चाहिए ताकि सिलाई उधड़ने पाए। इसके लिए भी हमें मशीन को थो-, उठा थोड़ा ऊपर उठा के ही चलना होता है ऐसे। जैसे कि ये गला बन के तैयार हो गया। वैसे इसका प्रचलन कुर्ती में ज़्यादा है, वैसे आप चाहो तो सूट का भी बना सकती हो और आप यहाँ पे बटन भी लगा सकती हो आप, अगर आपकी इच्छा हो, और नहीं तो ऐसे भी रख सकती हो।